तो गाइस आज हमने किचन में बनाए हैं मसाला स्वीट कॉर्न और इन्हें बनाना एकदम आसान है। तो चलिए गाइस हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले Cook With Ranu Hindi kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर कुछ एक किलो के करीब ये स्वीट कॉर्न ले लिए हैं और ये काफ़ी अच्छे थे, एकदम भरे भरे दानों के थे, एकदम ताज़े भी थे, तो मैंने इनको ले लिया है। तो सबसे पहले हम इनके छिलके हटा देंगे और फिर मैं इन्हें तोड़ के सिक्स पार्ट में डिवाइड कर लूँगी बॉईल करने के लिए। और ये बहुत जल्दी से बॉयल हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि ये काफ़ी कच्चे होते हैं, तो एक सीटी में ये पक जाते हैं। तो अभी हमने सबके यहाँ पर छिलके हटा दिए हैं और अब हम चलते हैं ना बॉईल करने की तरफ। तो स्वीट कॉर्न लेते समय आप थोड़ा सा ध्यान रखें, जब जब भी लें तो थोड़े फ्रेश ताज़े ताज़े से ही लें, क्योंकि जो थोड़े फ्रेश होते हैं वो थोड़े खाने में एकदम स्वीट होते हैं और काफ़ी टेस्टी भी लगते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि मार्केट में थोड़े से रखे हुए हमें मिल जाते हैं तो उतने ज़्यादा वो टेस्टी नहीं होते हैं और उनमें वो वाला एकदम स्वीटनेस भी नहीं होती है। तो अभी यहाँ पर हमने सारे जो हमारे स्वीट कॉर्न है वो सिक्स पार्ट में तोड़ कर डिवाइड कर लिए हैं और कुकर में कर दिया यहाँ पर पानी ऐड। और अब हम इस स्वीट कॉर्न को ऐड कर देंगे और हमें इतना पानी ऐड कर देना है कि हमारे जो स्वीट कॉर्न है वो अच्छे से डूब जाए पानी में। और यहाँ पर साथ ही हम एक चम्मच इसमें नमक भी ऐड करेंगे और कुकर को कर देंगे बंद। एक सीटी आने तक हम वेट कर लेंगे और ये बहुत जल्दी से बॉईल हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, काफ़ी कच्चे होते हैं। सो यहाँ पर हमने एक सीटी लगा ली है और कुकर को 10 मिनट के लिए साइड ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद यहाँ पर हमारे जो स्वीट कॉर्न है वो हम बाहर निकाल लेते हैं और अभी इन्हें हम 10 मिनट के लिए थोड़ा ठंडा करेंगे, तब फिर इसके हम जो दाने हैं वो निकाल लेंगे। और इसके दाने आप चक्कू की सहायता से आराम से निकाल सकते हैं। हाथ से निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ये बॉईल होने के बाद काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं, तो इनके हाथ से हम जो दाने हैं वो एक एक करके नहीं निकाल सकते। और चक्कू से जो दाने हैं वो बहुत अच्छी तरीके से सारे के सारे निकल आते हैं, तो आराम से आप चक्कू से ही निकाल लें, जैसे मैं निकाल रही हूँ। अभी मैंने इसमें से एक पीस ले लिया है और हम निकाल लेते दाने, काफ़ी ठंडे हो गए हैं हमारे स्वीट कॉर्न। तो इस तरह से आप दाने निकाल सकते हैं। और अभी इकट्ठे सारे दाने निकल रहे हैं, बाद में मैंने एक एक करके थोड़ा खुला कर दूँगी। अभी एक साथ में निकाल रही हूँ तो सब जॉइंट होके निकल रहे हैं। इस तरह से फिर हाथ से इन्हें एक एक करके अलग कर लेना है। तो इस तरह से हमने सारे के सारे जो दाने हैं वो निकाल लिए हैं और अब हम इन्हें चलते हैं थोड़ा सा फ्राई करने की तरफ। तो हमें सिर्फ ये, आप चाहे तो इन्हें बटर में भी बना सक, बटर में फ्राई कर सकते हैं या फिर ऑयल में फ्राई कर सकते हैं या फिर घी में। तो मैं यहाँ पर इन्हें घी में फ्राई करूँगी और फ्राई नहीं करना है, सिर्फ हमें घी मेल्ट करना है, कढ़ाई गर्म करनी है जिससे हमारा घी है वो मेल्ट हो जाए। एक चम्मच मैंने यहाँ पर घी ऐड किया है और हमने गैस को बंद कर दिया है कढ़ाई गर्म करने के बाद। और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। तो मैं मसाला स्वीट कॉर्न बना रही हूँ यहाँ पे, और साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी स्वीट कॉर्न। और ऊपर सब एक चम्मच इसमें हम डालेंगे चाट मसाला और थोड़ी सी यहाँ पर कटी हुई धनिया पत्ती डाल देंगे।
और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्वीट कॉर्न अलग अलग फ्लेवर के भी हम बना सकते हैं, आपको पसंद हो आप उस हिसाब के बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो है स्वीट कॉर्न वो मसाला स्वीट कॉर्न बनाए हैं और मैंने यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है और अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। और अब मैं यहाँ पर आधा इसमें नींबू भी निचोड़ रही हूँ, अगर आपको पसंद है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, वरना स्किप कर दें। मुझे थोड़े से ये स्वीट कॉर्न है ना खट्टे खाना पसंद है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसमें आधा नींबू भी निचोड़ दिया है। और हमारी कढ़ाई गर्म थी, उसमें हमारे स्वीट कॉर्न गर्म हो गए हैं, तो काफ़ी टेस्टी काफ़ी बढ़िया हमारे जो स्वीट कॉर्न है वो गर्मा गर्म बनकर तैयार हो गए हैं। तो गाइस आज की अगर हमारी स्वीट कॉर्न रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और ऐसी ही न्यू न्यू रेसिपीज़ के रिलेटेड वीडियो देखने के लिए बने रहें Cook With Ranu Hindi kitchen के साथ। अगर आपका इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए guys thank you, bye bye.